Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal एक्सपोज हो गए हैं। Arvind Kejriwal का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिससे वो बैकफुट पर आ गए हैं। Arvind Kejriwal बातें तो खूब करते हैं, लेकिन वो काम क्या करते हैं ये देखकर सब लोग हैरान हैं। अगले साल की शुरुआत में दिल्ली में चुनाव होना है, उससे पहले वीडियो वायरल होने से लोगों ने आपकी असलियत देख ली है। अब Arvind Kejriwal का जो वीडियो वायरल हुआ है, उससे Aam Aadmi Party के लिए जवाब देना मुश्किल हो गया है। दर्शकों, आप लोग इस बार Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी Aam Aadmi Party को बिल्कुल भी वोट मत देना। खुद Arvind Kejriwal ने मना किया है कि हमें बिल्कुल भी वोट मत देना। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उन्हें साफ कहते हुए सुना जा सकता है कि दोस्तों, हमें बिल्कुल भी वोट मत देना। आखिर ऐसा क्यों कह रहे हैं Arvind Kejriwal? ये बात किसी को भी समझा नहीं पा रहे हैं कि उन्हें वोट क्यों दें, क्योंकि बड़े-बड़े दावे उनके द्वारा पिछली बार चुनाव के दौरान किए गए थे, जो आज तक पूरे नहीं हुए हैं। Arvind Kejriwal का एक वीडियो आजकल खूब वायरल है। वो खुद ही मना कर रहे हैं हमें वोट मत दीजिए। क्या है पूरा मामला, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल दिल्ली में एक तरफ जहां वायु प्रदूषण लगातार बढ़ता जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ झाग वाली यमुना की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो गई है। छठ पूजा से पहले यमुना में बढ़े अमोनिया के स्तर को लेकर BJP दिल्ली की aapsarkar की घेराबंदी में जुट गई है। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले BJP ने Arvind Kejriwal का वो पुराना वीडियो भी निकाल लिया है, जिसमें तब के सीएम Arvind Kejriwal ने वादा किया था कि 2025 चुनाव से पहले यमुना साफ हो जाएगी और वो खुद इसमें डुबकी लगाएंगे। तब Arvind Kejriwal ने यहां तक कहा था कि ऐसा न होने पर उन्हें वोट ना दिया जाए। ऐसे में BJP अब वो वीडियो दिखाकर Arvind Kejriwal से पूछ रही है कि वो कब डुबकी लगाकर दिखाएंगे। BJP के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर Harsh Vardhan ने Kejriwal का पुराना वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि ये ड्रामा याद है या भूल गए Arvind Kejriwal जी। चुनाव भी आ चुके हैं और हमारे पूर्वांचल की माताओं और बहनों का छठ लोक पर्व भी, तो फिर बताइए कब आ रहे हैं आप? आपने अपने कर्मों की तरह मां यमुना को भी काला कर दिया है, जिसकी पवित्रता और शुद्धता का उल्लेख हमारे पौराणिक ग्रंथों में भरा पड़ा है, उसे दूषित करने का काम आपने किया है। वहीं BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता pradeepbhandari ने भी Arvind Kejriwal के भाषण का हिस्सा शेयर करते हुए लिखा है कि Kejriwal कब यमुना में डुबकी लगाने आ रहे हैं। Arvind Kejriwal का वो वीडियो शेयर कर pradeepbhandari ने एक्स पर लिखा है कि श्री Arvind Kejriwal कब लगा रहे हैं यमुना में डुबकी, आप दिल्ली को विफल कर चुकी है। वहीं दिल्ली BJP के वरिष्ठ नेता vijaygoel ने झाग से पटी यमुना का वीडियो दिखाते हुए लिखा है कि अब तो जनता भी कह रही है कि Kejriwal भगाओ दिल्ली बचाओ।
दर्शकों, आपको बता दें कि Arvind Kejriwal सरकार ने 2015 में वादा किया था कि यमुना को साफ कर देंगे, लेकिन इतने सालों में बस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और वही घिसी पिटी स्क्रिप्ट से जनता को मूर्ख बना रहे हैं और दूसरी तरफ यमुना साफ होने की जगह और गंदा हो गई। BJP Arvind Kejriwal के जिस वीडियो को शेयर कर रही है वो 2021 का है। तब दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर वो टाइम्स नाउ समिट में हिस्सा लेने पहुंचे थे। यमुना के सफाई के मुद्दे पर एक सवाल के जवाब में Kejriwal ने कहा था कि यमुना मेरी जिम्मेदारी है, मैं तीन चार दिन से देख रहा हूं, बहुत आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। यमुना में चाहे हरियाणा से आ रहा है या यूपी से आ रहा है, चाहे कहीं से भी आ रहा है, यमुना को साफ करने की जिम्मेदारी मेरी है। मैं किसी को दोष नहीं दूंगा। ये सत्तर साल की समस्या है, दो दिन की नहीं। चुनाव के वक्त मैंने दिल्ली के लोगों से पांच साल मांगे थे। मैंने कहा था कि अगले चुनाव में मैं खुद डुबकी लगाऊंगा यमुना में और आप सब लोगों को साफ पानी में डुबकी लगवा दूंगा, नहीं तो मुझे वोट मत देना मेरे को। हमें थोड़ा समय दीजिए। मुझे यकीन है कि जिस तरह हम लोग काम कर रहे हैं, अगले चुनाव तक निश्चित तौर पर हम लोग इसे साफ कर देंगे। हम दोष नहीं देंगे कि हरियाणा ये नहीं कर रहा है, हम इसे साफ कर देंगे। लेकिन दर्शकों, अब यमुना की जो तस्वीर आई है उससे दिल्ली के लोग हैरान हैं। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Arvind Kejriwal ने सिर्फ दिल्ली की जनता के साथ वादा खिलाफी ही की है, कोई वादा आज तक पूरा नहीं किया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।